हे एवरीवन, यहाँ आप पहले नोट कर लीजिए किन किन इंग्रेडिएंट्स का यूज़ करना है। ये हम green chicken का बना रहे हैं, इंग्रेडिएंट्स लिखे हुए हैं सारा, आप पहले से ही नोट कर लीजिए। अब फर्स्ट मैरिनेट करने के लिए हमें दही की ज़रूरत होगी, तो यहाँ हमने दही अच्छे से डाल देना है। 200 सौ एम एल के करीबन हमने दही लिया हुआ है। और अब यहाँ अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है, तो यहाँ हमने तीन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच नमक। नमक हमने थोड़ा सा कम अभी यूज़ किया हुआ है, थोड़ा सा हमें मसाले में ऐड करना है, इस वजह से हमने यहाँ पे इतना ही यूज़ किया है। यहाँ थर्टी मिनट्स के लिए सेट होने देते हैं। फिर उसके बाद सेकेंड मैरिनेट की तैयारी करते हैं। इसके लिए हमें पुदीना, ग्रीन पेस्ट बनाने के लिए पुदीना, हरी धनिया, आ, आ, हरा मिर्चा, बादाम, इसका हमें पेस्ट, एक फाइन पेस्ट, स्मूथ पेस्ट तैयार करना है। और इसमें हमने बहुत ही कम पानी का यूज़ करना है, हल्का सा पानी यूज़ करिएगा जिससे हमारा पेस्ट बस थोड़ा स्मूथ बन जाए। फिर उसके बाद ये हमारा स्मूथ पेस्ट तैयार हो गया है और हमारा chicken थर्टी मिनट्स हो चुका है। तो हम सेकेंड मैरिनेट की तरफ आते हैं। तो यहाँ हमें क्या करना है, ये ग्रीन पेस्ट को अपने chicken में डाल देना है और इसे अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद इसे हमें एक घंटे के लिए रख देना है। अब यहाँ हम रिफाइंड ऑयल डेढ़ कप की करीबन लिए हुए हैं एक किलो chicken के लिए। अब यहाँ कुछ सूखे गरम मसाले, एक तेज़पत्ता, दो छोटी इलायची, दालचीनी, जावित्री, एक फूल, इसे हमें हल्का सा क्रकल करना है। फिर उसके बाद हमें इसमें चॉप की हुई ऑनियन ऐड कर देना है। यहाँ हमें ऑनियन चलाना है और गोल्डन ब्राउन होने तक वेट करना है। हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब इसमें chicken ऐड कर देते हैं। यहाँ सारे पीसेस अच्छे से रख कर आप फैला कर रख दीजिए। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करना है। या ये हल्की फ्लेम हाई में पका लीजिए, फिर उसके बाद लो कर दीजिएगा। यहाँ हम chicken मिक्स कर दिए और ध्यान रखें कि अगर chicken आपका बहुत ज़्यादा पानी आ गया है तो इसे ढककर मत पकाइएगा, क्योंकि जब ज़्यादा पानी आने पर क्या होता है कि chicken हमारा गल जाता है। और यहाँ हमने कुछ सूखे गरम मसाले ऐड कर दिए जो हमने आगे ही मेंशन किया हुआ है कितना क्या यूज़ किया है।
अब यहाँ आप देख रहे हैं कि यहाँ मसाले भी हमने मिक्स कर लिया है और पानी भी कम हो गया है। अब यहाँ हम नमक ऐड कर देते हैं। यहाँ हमने आधा चम्मच नमक का यूज़ किया हुआ है, क्योंकि एक चम्मच उसमें किया था, आधा चम्मच इसमें। आप नमक अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ कड़ी पत्ता ऑप्शनल है, अगर आपके घर में हो तो डाल दें। और यहाँ कस्तूरी मेथी ऐड कर देते हैं। घर में हो तो यूज़ करें, वरना स्किप भी कर सकते हैं आप। पर कस्तूरी मेथी डालने से आपका जो chicken रेडी होता है उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ बस अब पाँच मिनट और वेट करें और यहाँ हमारा chicken बनकर रेडी हो गया है। ये देख रहे हैं आप, साइड साइड में ऑयल आ गया है। बस कुछ सेकंड के लिए आपको अगर ग्रेवी चाहिए इसमें तो आप थोड़ा सा वाटर ऐड कर सकते हैं, पर जितना सूखा आप रखेंगे उतना ही टेस्टी रहेगा ये। और याद रखें कि इसमें पानी बिल्कुल नहीं ऐड करना है, जब तक ये chicken का पानी से ही खाना बनता है। इसमें जो chicken छोड़ा था पानी उसी में हमने यूज़ करके बनाया है और अलग से कोई पानी नहीं डाला गया है। और यहाँ देख सकते हैं आप कितना ही देखने में स्पाइसी यम्मी सा दिख रहा है। वाह, मुझे देखकर ही लालच आ रही है, अभी मैं खा लूँ तुरंत। पर अभी तो मेरा जीभ जल जाएगा, थोड़ा सा वेट करते हैं। अब इसे सर्व करें, चलें चलते हैं अब इसे निकालने के लिए और फिर टेस्ट करते हैं कि कैसा हमारा chicken बना हुआ है।
वाओ यम्मी, बहुत ही स्पाइसी, बहुत ही यम्मी, मुझसे रहा ही नहीं गया, मैंने ऐसे ही खा लिया। अब ये लीजिए, आप भी रोटी के साथ खाइए।